ये कैसी आदत है शराब की जो जिसे हम छोड़ नहीं पाते, चाह कर भी ये आदत जो है ये हमसे छूट नहीं पाती?
आमिर जी, पहली बात यह है कि ये एक बहुत गलत फहमी है कि ये आदत है। आदत जो होती है वो व्यक्तिनिष्ठ होती है, व्यक्ति के ऊपर निर्भर होती है, लेकिन ये आदत नहीं है, ये बीमारी है।
हम्म हम्म
अभी साइंस में ये पता चला है कि कुछ अनुवांशिक गुण होते हैं जो जीन्स में होते हैं, जिनकी वजह से ये बीमारी होती है।
हम्म
जैसे डायबिटीज की बीमारी है, डायबिटीज होता है कि भाई पहली दफा शक्कर खाने के बाद उसका इरादा नहीं होता है कि आगे चल के मुझे डायबिटीज होनी चाहिए।
जी जी। मुझे डायबिटीज बनना है।
उसी तरह से कोई भी शराबी जब पहली दफा शराब पीता है, वो सोचता नहीं आगे चल के मैं शराबी बनूं, लेकिन उसके शरीर में कुछ ऐसे धीरे धीरे कुछ बदलाव आने शुरू करते हैं जो जो उसे पता नहीं रहते।
हम्म।
जब इंसान पहली दफा शराब पीता है तब उसके दिमाग में अल्कोहल के रिसेप्टर्स तैयार हो जाते हैं।
अच्छा।
अभी ये रिसेप्टर की संख्या हर एक शराब पीने की जो एक ओकेजन है उसके साथ बढ़ती जाती है।
बढ़ती जाती है, रिसेप्टर्स बढ़ते जाते।
नॉर्मल इंसान में वो रिसेप्टर निकाल देने की प्रक्रिया भी होती है, लेकिन जो इंसान उसमें वो जेनेटिक कमी है, उसमें ये रिसेप्टर निकालने के लेने की प्रक्रिया जो है वो लिथार्जिक होती है, धीमी होती है।
अच्छा। व्यक्ति कम होती है,
उसके वजह से उसके दिमाग में ये रिसेप्टर की संख्या बढ़ती जाती है और ये रिसेप्टर की संख्या जब बढ़ती जाती है तो उनकी यूनियन हो जाती है।
बढ़ते रहते।
वो कहते हैं कि भाई हमें शराब चाहिए, किसी भी हालत में हमारी मांगे पूरी करो, दिवाली आई है बोनस चाहिए।
हम हाँ। और बोनस क्या होता है?
बोनस शराब, सिर्फ शराब।